जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडिया पोस्ट ऑफिस GDS की सेकेंड मेरिट लिस्ट के बारे में। देखिए दोस्तों, फर्स्ट मेरिट लिस्ट आ चुका है, इसके बारे में ऑलरेडी आप सभी को पता होगा। और देखिए दोस्तों, काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है फर्स्ट मेरिट लिस्ट से आपका निराश है, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट आपका आया है उसमें कट ऑफ जो है संतानवे परसेंट, अंठानवे परसेंट, निन्यानवे परसेंट और हंड्रेड परसेंट इतना ही के रेंज में आपका गया है। मैक्सिमम कट ऑफ जो है इतना ही के रेंज में है। कुछ स्टेट तो ऐसे हैं जहां पे केवल हंड्रेड परसेंट गया है, जैसे कि पंजाब हो गया। इसके अलावा कुछ स्टेट ऐसे हैं जहां पे 90.9 परसेंट, नाइन्टी नाइन पॉइंट एट परसेंट इस तरह से कट ऑफ गए हैं। तो कट ऑफ दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हाई है और काफ़ी स्टूडेंट इस कट ऑफ से निराश भी है, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि इतना मार्क्स ला पाना जो है टेंथ में संभव नहीं होता है। काफ़ी कम स्टूडेंट ही इतना मार्क्स ले पाते हैं। लेकिन दोस्तों जो आप लिस्ट देखेंगे उस लिस्ट में जो है 300-400 ऐसे स्टूडेंट है जिसका 100% मार्क्स रखा गया है। तो दोस्तों इसके बारे में भी बात करेंगे आगे, और सेकेंड मेरिट लिस्ट कब आएगा इसके बारे में चलिए सबसे पहले बात करते हैं। और देखिए दोस्तों, आपका जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट का होने वाला है, आप सभी को पता है रिजल्ट के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका 6 सितंबर तक चलेगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस बंद हो जाएगा, 6 सितंबर लास्ट डेट है। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो है 6 सितंबर के बाद सेकेंड मेरिट लिस्ट के बारे में सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए कि कब आएगा, उसके बाद कट ऑफ हाई क्यों गया है और फर्स्ट लिस्ट में जो आपका फर्जीवाड़ा हुआ है इसके बारे में भी बताएंगे। तो सबसे पहले सेकेंड लिस्ट की डेट यहाँ पे देखते हैं। देखिए दोस्तों, प्रीवियस जो भर्ती था 2023 का, उस भर्ती में देखेंगे फर्स्ट मेरिट लिस्ट 6 सितंबर को आया था और सेकेंड जो मेरिट लिस्ट है आपका 29 सितंबर को आया था, यानी कि 23 दिन बाद दोस्तों आपका जो है सेकेंड मेरिट लिस्ट आ गया था फर्स्ट मेरिट लिस्ट के बाद। देख सकते हैं प्रीवियस में फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो है 6 सितंबर को और उसके बाद दोस्तों आपका सेकेंड जो है 29 सितंबर को आया था। 23 दिन बाद जो है पिछले जो 2023 का भर्ती था उसमें सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी कर दिए गए थे। तो देखिए दोस्तों, इस भर्ती में भी, भी आप सभी को पता है कि आपका जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है वह 19 अगस्त को आया था, कुछ स्टेट का 19 अगस्त को आया था और कुछ का जो है 22 अगस्त को आपका आया था। तो दोस्तों इसमें भी अगर 23 दिन बाद कैलकुलेट करते हैं तो आपका 12 से लेकर, देखिए दोस्तों 12 से लेकर 15 सितंबर के बीच जो है जितने भी सर्किल है सभी सर्किल का जो है 12 से लेकर 15 सितंबर 2024 के बीच जो है आपका जितने भी सर्किल है सभी सर्किल का सेकेंड मेरिट लिस्ट आ जाएगा। और जो अभी आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट आया है इसका दोस्तों जो डीवी का प्रोसेस है, डीवी का जो प्रोसेस है यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, ये 6 सितंबर तक जो है कंप्लीट हो जाएगा। जैसे कि अभी जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट का रिजल्ट आया है इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 6 सितंबर तक चलेगा और उसके बाद क्लोज हो जाएगा और आपका जो सेकेंड मेरिट लिस्ट है वह 12 से लेकर 15 सितंबर के बीच आपका आ जाएगा। क्योंकि दोस्तों आप सभी को पहले यहाँ पे आपको दिखा दिखाए हैं कि अभी जो है प्रीवियस भर्ती में जो है 23 दिन बाद जो है आपका सेकेंड मेरिट लिस्ट आ गया था। तो इस बार भी आपका सेम होगा और रिजल्ट भी सही टाइम पर जो है आपका दिया गया है फर्स्ट मेरिट लिस्ट, जैसे कि मैंने आप सभी को पहले बताए थे, सेम वैसा ही डेट पर आपका दिया गया था। तो सेकेंड मेरिट लिस्ट के बारे में तो आप सभी जान गए कि कब तक आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए कि इतना हाई कट ऑफ क्यों गया है और सेकेंड मेरिट लिस्ट में देखिए दोस्तों काफ़ी स्टूडेंट सेलेक्ट होने वाले हैं, क्योंकि फर्स्ट मेरिट लिस्ट के डीवी में जो है काफ़ी स्टूडेंट बाहर होंगे। तो चलिए इसके बारे में आप सभी को बताते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता है कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट का जो रिजल्ट है, जितने भी सर्किल है, जैसे कि हरियाणा और जम्मू कश्मीर के छोड़कर सभी सर्किल का आपका जारी कर दिया गया है। और जितने भी सर्किल का रिजल्ट है, जैसे कि आपका यहाँ पर देखेंगे दोस्तों सबसे हाई कट ऑफ मैंने आपको बताए थे, एक में पंजाब है, उसके बाद दोस्तों आपका राजस्थान है, इसके अलावा दोस्तों आपका जो है उत्तर प्रदेश हो गया, इसके अलावा दोस्तों आपका बिहार स्टेट हो गया। तो ये सभी कुछ ऐसे स्टेट है जहाँ पे कट ऑफ काफ़ी हाई गए हैं। जैसे कि उत्तर प्रदेश में ही देखेंगे तो 400 ऐसे स्टूडेंट मिलेंगे, 400 से 500 ऐसे स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं जिनका 100% जो है टेंथ में मार्क्स रखा गया है। इसी तरह पंजाब में देखेंगे तो पंजाब में जितने भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं सभी का 100% है। इसी तरह दोस्तों राजस्थान जो है, राजस्थान में भी देखेंगे तो यहाँ पे भी 100% वाले कैंडिडेट की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। इसके अलावा दोस्तों आपका मध्य प्रदेश में भी जो है 100% वाले स्टूडेंट की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। तो आप भी समझ सकते हैं कि 100% जो नंबर है किसी भी स्टेट में, चाहे स्टेट बोर्ड का स्टूडेंट हो या सीबीएसई बोर्ड का हो, 100% नंबर एक से दो कैंडिडेट का ही आता है प्रत्येक साल, ज़्यादा कैंडिडेट का नहीं आता है। लेकिन इतने सारे कैंडिडेट जो है 400, 500, 200, 300 इस तरह से जो कैंडिडेट है आखिर कहाँ से आया है, ये एक सोचने वाले बात है। और दोस्तों देखिए जितने भी इसमें सेलेक्ट हुए हैं स्टूडेंट जिनका 100% है और इसके अलावा 99% है या 98% पर जिस भी कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, इसमें मैक्सिमम जो कैंडिडेट होते हैं वो फर्जी होते हैं, फेक होते हैं और गलत जो है टेंथ का जो है फेक डॉक्यूमेंट बनवाते हैं और उसी के आधार पर फॉर्म अप्लाई करते हैं। तो दोस्तों अगर इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सही से होता है तो डेफिनेटली है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट, लगभग 50% प्लस स्टूडेंट जो है डीवी में आपका बाहर हो जाएंगे फर्स्ट मेरिट लिस्ट के। तो उम्मीद है कि दोस्तों जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस है वह सही से किया जाएगा और इस बार बिल्कुल जो है आपका सही से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाए, ताकि इस तरह के जो कैंडिडेट है, जो फेक कैंडिडेट है, फर्जी कैंडिडेट है, उसको बाहर किया जाए और जो रियल कैंडिडेट है उनका सेकेंड मेरिट लिस्ट में जो है रिजल्ट दिया जाए। तो दोस्तों ये उम्मीद है डाक विभाग से, लेकिन आगे देखिए क्या होता है। और दोस्तों आप भी समझ सकते हैं कि 99%, 98%, 100% इस तरह से नंबर जो है आप किसी भी स्टेट से होंगे तो अगर 10 साल का भी रिकॉर्ड उठाकर देखेंगे तो मैक्सिमम 50 से 60 स्टूडेंट मिलेंगे, वो भी नहीं मिल सकते हैं क्योंकि 100% काफ़ी कम स्टूडेंट का ही नंबर आता है।
लेकिन अगर आप सिलेक्शन देखेंगे तो एक स्टेट से 400-500 ऐसे स्टूडेंट है जिसका 100 परसेंट तक नंबर है। 100 परसेंट नहीं है तो 99.9 परसेंट इस तरह से आपका नंबर गया है, 99.8 परसेंट। रिजल्ट आप किसी भी स्टेट का, जैसे कि उत्तर प्रदेश का ही यहाँ पे आपको दिखा देते हैं, यूपी का ही देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट जो है 100 परसेंट वाले सेलेक्ट हुए हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं लाइन से ही 100 परसेंट आपको मिलेंगे यूपी स्टेट का। और 100 परसेंट अगर नहीं होगा तो 99.9, 99.8 इस तरह से जो है आपका होगा। देख सकते हैं 99.6 है, संतानवे परसेंट है, संतानवे परसेंट एक यहाँ पे गया है। बाकी सभी देखेंगे तो 100 परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट इस तरह से रिजल्ट है। लगभग यहाँ पर देखेंगे 400-500 तो ऐसे कैंडिडेट है, लगभग 500 के आसपास ऐसे कैंडिडेट है उत्तर प्रदेश से जहाँ पे 100 परसेंट वाले बचे हैं। तो आप भी समझ सकते हैं कि इतने स्टूडेंट आखिर 100 परसेंट वाले कहाँ से आए हैं। और एक सवाल ये भी होता है कि क्या 100 परसेंट वाले कैंडिडेट जो है डाक विभाग में जॉब करना चाहते हैं, क्योंकि अगर इतना स्टूडेंट तेज है तो वो अदर जॉब में जाएगा। डाक विभाग में आपको पता है बारह से पंद्रह हज़ार ही सैलरी मिलता है और ये लो लेवल का जॉब होता है, कोई हाई प्रोफाइल जॉब नहीं है। इसी तरह दोस्तों अन्य भी स्टेट है जैसे कि मध्य प्रदेश, राजस्थान, वहाँ का भी कट ऑफ काफ़ी हाई गए हैं। मध्य प्रदेश और राजस्थान का भी कट ऑफ अगर आप देखेंगे तो ये भी काफ़ी ज़्यादा हाई गया है। जैसे कि राजस्थान का कट ऑफ भी हाई है, मध्य प्रदेश का भी कट ऑफ हाई है, इसके अलावा बिहार का भी कट ऑफ काफ़ी हाई है। तो दोस्तों इन सभी स्टेट से जो है उम्मीद है कि काफ़ी स्टूडेंट जो है डीवी में बाहर होंगे और सेकेंड मेरिट लिस्ट में जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो कैंडिडेट है उनका सिलेक्शन हो, जो कि रियल और जेन्युइन कैंडिडेट है वैसे कैंडिडेट का। तो I hope डाक विभाग द्वारा ऐसा किया जाए और सही से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाए तो आप लोगों का आने वाले जो सेकेंड मेरिट लिस्ट होगा उसमें रिजल्ट हो जाएगा। तो दोस्तों I hope आप समझ गए होंगे। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। और रिजल्ट अगर अभी तक आपने नहीं देखे हैं या कट ऑफ अपने स्टेट का देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप चेक कीजिए, या इसके अलावा व्हाट्सअप चैनल या टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे पीडीएफ और उसका लिंक जो है मिल जाएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।